आज जो वर्कशीट हम करने वाले हैं वो वर्कशीट है वर्कशीट नंबर 31। सब्जेक्ट है साइंस, विज्ञान, और कक्षा है नाइन्थ। इस वर्कशीट की डेट है फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर 2020। और इस वर्कशीट में जिस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं वो टॉपिक है एक्सीलरेशन, जो कि चैप्टर मोशन का ही एक पार्ट है, जिसे हिंदी में कहते हैं त्वरण। इस वर्कशीट की शुरुआत में ज्ञान ने जिज्ञासा से पूछा है, जिज्ञासा दीदी, how do we calculate the change in velocity with respect to time. ज्ञान ने पूछा है, जिज्ञासा दीदी, हम वेग में समय के साथ हो रहे बदलाव को कैसे ज्ञात कर सकते हैं। इस बात को समझने के लिए हम थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं। हमें रिकॉल करना है एक समान गति या असमान गति, इंग्लिश में जिन्हें बोलते हैं uniform motion and non uniform motion. हम यहाँ पर बात कर रहे हैं वेग में परिवर्तन। हम ये जान चुके हैं वेग और चाल ये दोनों एक समान होती हैं अगर हमारा मोशन स्ट्रेट लाइन मोशन होता है। तो यहाँ आने वाले जितने भी केस होंगे वो सारे केस स्ट्रेट लाइन मोशन होंगे। मीन्स ऑब्जेक्ट एक तरफ से चलेगा और सीधी रेखा में सिर्फ आगे की तरफ चलता हुआ जाएगा, वो ना पीछे आएगा ना वो सीधी रेखा से कहीं अलग जाएगा। इसलिए जहाँ जहाँ टर्म आएगा वेलोसिटी और स्पीड, हम इन दोनों वर्ड को सेम तरह से ही ट्रीट करेंगे, मीन्स सेम ही मानेंगे। अब हम सबसे पहले बात करते हैं एक समान गति की। एक समान गति में मान लिया कोई ऑब्जेक्ट है, ए पॉइंट से चलना शुरू करता है, ए पॉइंट से चलते हुए आता है वो किसी पॉइंट बी पर, और ए से लेकर बी तक आने में उसको जो टाइम लगता है वो टाइम है एक सेकेंड। शुरुआत में चलना शुरू करता है जब वो रेस्ट में था, और उसके बाद जो डिस्टेंस उसने ट्रेवल की वो डिस्टेंस मान लेते हैं पाँच मीटर है। हम जानते हैं speed is equal to distance upon time, that is five, और यहाँ पर हम कह सकते हैं स्पीड हो गई है फाइव मीटर पर सेकेंड। तो ए से लेकर बी तक चलने में स्पीड हुई फाइव मीटर पर सेकेंड। उसके बाद हम कहते हैं बी से लेकर वो आ गया सी पॉइंट पर, और बी से सी तक आने में भी उसको जो टाइम लगा वो टाइम फिर से एक सेकेंड है, और बी से लेकर सी तक आने में जो डिस्टेंस ट्रेवल की यानी कि जो दूरी उसने चली वो फिर से पाँच मीटर है। तो हम कह सकते हैं फिर से जो स्पीड हम निकालेंगे जो कि बी से लेकर सी तक के लिए होगी वो फिर से उसी तरह से फाइव मीटर पर सेकेंड होगी।
इसी तरह से ये मोशन अगर आगे चलाते जाएं, फिर ये किसी पॉइंट डी पर आ गया, फिर से वो एक सेकंड के बाद हमने चेक किया तो डिस्टेंस फिर से फाइव मीटर ही रही। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं उसकी जो स्पीड है यानी कि उसकी जो वेलोसिटी है वो कैसी रहती है, एक समान यानी कि सेम रहती है। इस तरह का जो मोशन होता है वो यूनिफॉर्म मोशन कहलाता है। और यूनिफॉर्म मोशन में कोई अगर हमसे पूछता है कि वेलोसिटी में क्या चेंज है, यहाँ पर वेलोसिटी फाइव मीटर है और इससे पहले भी फाइव मीटर है, चेंज कितना हुआ, हम कहेंगे यहाँ पर किसी तरह का कोई चेंज हुआ ही नहीं। जब चेंज ही नहीं हुआ तो हम जिस चीज़ को जानना चाहते हैं, ज्ञान और जिज्ञासा जिसकी बात कर रहे हैं, वो है चेंज इन वेलोसिटी यानी कि वेग में परिवर्तन। तो यूनिफॉर्म मोशन या एक समान गति है तो वहाँ पर हम वेग में परिवर्तन की बात करते ही नहीं हैं। हम वेग में परिवर्तन की बात करते हैं सिर्फ नॉन यूनिफॉर्म मोशन में यानी कि असमान गति में। तो अब हम बात करते हैं असमान गति की। असमान गति में फिर से अब हम एग्जाम्पल लेते हैं। मान लिया ऑब्जेक्ट ए पॉइंट से चलना शुरू करता है, बी पॉइंट पर आते आते उसको टाइम हो जाता है फिर से एक सेकंड, और जो डिस्टेंस ऑब्जेक्ट ने ट्रेवल की वो फिर से पाँच मीटर है। हम देख सकते हैं ए से लेकर बी तक के लिए उसकी जो स्पीड है या उसकी जो वेलोसिटी है वो डिस्टेंस अपॉन टाइम से हम निकालेंगे और वो पाँच मीटर प्रति सेकंड यानी कि फाइव मीटर पर सेकंड होगी। अब हम आते हैं बी से लेकर सी पॉइंट तक। यहाँ पर भी वो एक सेकंड के लिए ही चला, लेकिन इस बार जो डिस्टेंस है वो है एट मीटर। तो अगर हमसे पूछा जाएगा बी से लेकर सी तक की स्पीड कितनी है, तो वो स्पीड होगी इस बार एट अपॉन वन के हिसाब से एट मीटर पर सेकेंड। अब हम बात करते हैं सी से लेकर किसी पॉइंट डी तक के लिए। इस बार सी से लेकर डी तक का जो टाइम है वो टाइम मान लेते हैं दो सेकंड है, और जो डिस्टेंस ट्रेवल की सी से लेकर डी तक डिस्टेंस में वो डिस्टेंस है ट्वेंटी मीटर। तो सी से लेकर डी तक के लिए हम फिर से स्पीड निकालते हैं। स्पीड इस बार हो जाएगी distance twenty upon time two, that is ten metre per second. तो पहली बात हम देखते हैं, यहाँ पर एक स्पीड है फाइव, दूसरी स्पीड है एट और तीसरी स्पीड है टेन। तो यहाँ पर स्पीड लगातार बदल रही है, इसलिए ये मोशन है नॉन यूनिफॉर्म मोशन या इसको असमान गति बोलते हैं। अगर कोई हमसे पूछता है यहाँ पर स्पीड में कितना चेंज हुआ, तो चेंज के लिए हम देखते हैं पहली स्पीड है फाइव मीटर और दूसरी है एट मीटर। यहाँ पर हम देख सकते हैं तीन मीटर का चेंज हो गया है। फाइव जो है बढ़कर वो एट हो गई है, तो थ्री मीटर बढ़ गई है। इसी तरह से स्पीड पहले यहाँ पर 8 है, ये देखिए यहाँ पर 8 स्पीड है और बढ़कर वो 10 हो गई है। तो अब जो स्पीड बढ़ गई है वो 2 मीटर पर सेकंड स्पीड बढ़ गई है। तो यहाँ पर स्पीड में चेंज हो रहा है। तो हम जो चीज़ पढ़ना चाहते हैं वो है change in speed. Change in speed का मतलब है वेग में परिवर्तन। इस बात को नोट कर लेते हैं। हम यहाँ देख सकते हैं अगर हमें स्पीड में चेंज पता लगाना है तो हमें पहली स्पीड देखनी होगी, उससे अगली स्पीड देखनी होगी और चेंज का मतलब है दोनों का डिफरेंस। तो चेंज पता लगाने का तरीका है, पहले तो हम देखेंगे फाइनल स्पीड और उसके बाद देखेंगे इनिशियल स्पीड और दोनों का डिफरेंस। तो हम ये कह सकते हैं अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग। इंग्लिश में इसे हम लिखेंगे final speed minus initial speed. तो इस तरह से स्पीड का चेंज तो हम इस तरह से पता लगा सकते हैं। अगर हमारे पास दो स्पीड है तो फाइनल में से इनिशियल को सब्ट्रैक्ट करके, यानी कि बाद वाली में से पहली वाली को घटा के हम वेग पता लगा सकते हैं। लेकिन हमें सिर्फ वेग का परिवर्तन नहीं पता लगाना है। यहाँ पर एक शब्द है पर यूनिट टाइम, हिंदी में यह है प्रति इकाई समय। हमें वेग में परिवर्तन पता लगाना है, लेकिन ये परिवर्तन यूनिट टाइम में यानी कि एक सेकंड में पता लगाना है। और जब भी हम एक सेकंड में पता लगाना चाहते हैं तो उससे हम डिवाइड कर देते हैं। तो वेग में परिवर्तन को अगर हम टाइम से डिवाइड कर दें, जिस तरह से इस फॉर्मूले में देख सकते हैं, change in velocity divided time taken, Hindi में देखिए वेग में परिवर्तन अपॉन लिया गया समय। तो इस तरह से एक नई चीज़ हमें पता लगती है जिसका नाम है एक्सेलरेशन। हिंदी में इसे बोलते हैं त्वरण। तो एक्सेलरेशन का फॉर्मूला हुआ change in velocity upon time taken. Hindi में है वेग में परिवर्तन अपॉन लिया गया समय। अगर हम यहाँ पर इनिशियल स्पीड को नाम देते हैं u, बाद वाली स्पीड को नाम देते हैं v, तो वेग में परिवर्तन हो जाएगा v minus you. हम फॉर्मूले में देख सकते हैं ऊपर ये फॉर्मूला है v minus you यानी कि वेग में परिवर्तन, और नीचे हम देखते हैं टाइम, और ये टाइम अगर t है तो t ले सकते हैं। तो ये हुआ एक नई क्वांटिटी की डेफिनेशन जिसे हम बोलते हैं एक्सेलरेशन। इसकी यूनिट होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हम इसकी यूनिट समझ सकते हैं कि ये कैसे आई। हम जानते हैं एक्सेलरेशन को ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। ऊपर हम लिखेंगे वेलोसिटी, नीचे लिखेंगे टाइम। वेलोसिटी की यूनिट होती है मीटर पर सेकंड और टाइम की यूनिट नीचे, ये टाइम की यूनिट सेकंड। तो ऊपर तो हो गया सिर्फ एक मीटर और नीचे सेकंड दो बार आया है यानी सेकंड का स्क्वायर। अगर सेकंड को हम मीटर के साथ ही लिखना चाहेंगे तो इसको लिखने का तरीका हो जाएगा सेकंड की power minus two means metre per second square. तो एक्सेलरेशन के बारे में जो चीज़ हम एक लाइन में कह सकते हैं वो ये है, अगर वेलोसिटी में चेंज होगा तो ही एक्सेलरेशन होगा। अगर वेलोसिटी में चेंज नहीं होगा तो किसी प्रकार का कोई एक्सेलरेशन भी नहीं होगा। अब हम आते हैं इस worksheet के अगले पार्ट पे। अगले पार्ट पर एक्सेलरेशन के बारे में कुछ इंफॉर्मेशन हमें दी गई है। एक बार एक्सेलरेशन का फॉर्मूला लिखते हैं। फॉर्मूला है v minus U upon T. U यहाँ पर है इसकी इनिशियल वेलोसिटी, प्रारंभिक वेग, और v है इसकी फाइनल वेलोसिटी, अंतिम वेग। मान लिया ऑब्जेक्ट ही शुरू में वेलोसिटी है 5 और बाद में वेलोसिटी है 8, तो जब हम v minus you निकालेंगे तो v की वैल्यू होगी 8 और u की वैल्यू होगी 5। तो इस तरह से जो आंसर आएगा 8 बड़ा है और 5 छोटा है, तो आंसर जो आएगा वो पॉजिटिव आएगा। अगर हम ये कहें कि u जो है वो 8 था, यानी पहले स्पीड ज़्यादा थी और बाद में उसकी स्पीड कम हो गई है, इस समय एक्सेलरेशन निकालेंगे तो वो एक्सेलरेशन आएगा v की जगह 5, u की जगह 8 और इस बार जो आंसर आएगा वो माइनस थ्री आएगा। तो हम कह सकते हैं अगर इनिशियल वेलोसिटी कम है, फाइनल वेलोसिटी ज़्यादा है, तो एक्सेलरेशन की वैल्यू हमेशा पॉजिटिव होगी। इस तरह का एक्सेलरेशन पॉजिटिव एक्सेलरेशन कहलाता है। हिंदी में देखते हैं, अगर वस्तु का अंतिम वेग प्रारंभिक वेग u से अधिक होता है तो ऐसा त्वरण धनात्मक त्वरण होता है। नीचे यहाँ देखते हैं, अगर इनिशियल वेलोसिटी यानी प्रारंभिक वेग ज़्यादा है और अंतिम वेग कम है, यानी वस्तु जो है वो स्पीड बढ़ने की बजाय स्पीड कम हो गई है, तो ऐसे केस में एक्सेलरेशन जो होता है वो नेगेटिव होता है। तो वही हमें यहाँ पर बता रखा है। नेगेटिव एक्सेलरेशन का एक नाम होता है रिटार्डेशन। तो इस तरह के मोशन को रिटार्डेशन मोशन भी कहते हैं। हिंदी में इसको बोलते हैं मंदन गति। अब हम आते हैं इस एग्जाम्पल में। इस एग्जाम्पल में है यदि एक रुकी हुई बस, तो रुकी हुई बस का मतलब है शुरुआत में अगर स्पीड को लिखने के लिए कहा जाएगा तो इनिशियल स्पीड हम u लेंगे, रुकी हुई है तो वो जीरो होगी। जीरो जब भी लेंगे तो इसका मतलब है ऑब्जेक्ट रुका हुआ है, मीन्स रेस्ट में है। बस के चलने पर वो दो सेकंड में, तो यहाँ से हमें टाइम पता लग गया, टाइम हमारे पास है दो सेकंड। दो सेकंड में वो फाइव मीटर पर सेकंड का वेग या गति प्राप्त कर लेती है। यहाँ देख सकते हैं, let us assume that a car is at rest. यहाँ पे ध्यान देने की बात है, यहाँ पर कार है और यहाँ एक बस है, कोई बात नहीं, हम दोनों को एक ही मान लेते हैं। When it is started, started का मतलब है ये रुकी हुई थी और ये चलना शुरू हुई। It attain a velocity of five metre per second in two second, यानी कि इस क्वेश्चन का डेटा सेम है।
बाद में उसकी स्पीड बढ़कर पाँच मीटर पर सेकेंड हो जाती है और बाद वाली स्पीड को हम v से रिप्रेजेंट करते हैं तो हम लिखेंगे फाइव मीटर पर सेकेंड। क्वेश्चन में पूछा है what will be its acceleration, तो एक्सेलरेशन क्या है? हम जानते हैं एक्सेलरेशन का फॉर्मूला है v minus u upon t। Values को सब्सटीट्यूट करेंगे, v की जगह फाइव, u की जगह ज़ीरो और टाइम इसका टू, डिवाइड करके आंसर आ जाएगा टू पॉइंट फाइव। यूनिट इसकी होती है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। यहाँ पर हम ये भी कह सकते हैं इनिशियल स्पीड कम है, फाइनल स्पीड ज़्यादा है, इसलिए ये एक्सेलरेशन एक पॉजिटिव एक्सेलरेशन होगा, यानी कि धनात्मक त्वरण का ये एक उदाहरण हुआ। अब हम बात करते हैं एक्सेलरेशन यानी कि त्वरण के ग्राफ के बारे में। यहाँ पर लिखा हुआ है acceleration of an object can be represented by velocity time graph, यानी किसी वस्तु का त्वरण वेग समय ग्राफ से प्रदर्शित किया जा सकता है। देखते हैं कैसे प्रदर्शित किया जा सकता है। हम जानते हैं ग्राफ बनाने के लिए हमें दो एक्सेस की ज़रूरत होती है। एक एक्सेस हमने ले लिया है टाइम एक्सेस यानी कि समय, और दूसरा एक्सेस हमने ले लिया है वेग, इसको मैंने v से लिख दिया है। हम जानते हैं कि अगर कोई ऑब्जेक्ट जीरो टाइम से शुरू होता है, फिर वो एक सेकंड बाद किसी पोजीशन पर आएगा, फिर दो सेकंड बाद, फिर तीन सेकंड बाद, ऐसा कुछ होने वाला है। मान लेते हैं एक सेकंड बाद उसकी स्पीड हो गई है बढ़कर फाइव, दो सेकंड बाद उसकी स्पीड हो गई है टेन, तीन सेकंड बाद उसकी स्पीड हो गई है फिफ्टीन। हम जानते हैं कि अगर उसकी स्पीड लगातार बढ़ रही है तो ये मोशन एक्सेलरेशन का मोशन होगा। अगर एक सेकंड का पॉइंट हम लगाते हैं ग्राफ में तो इस तरह से हम पॉइंट लगाते हैं। दूसरे सेकंड पर इसकी स्पीड टेन है तो पॉइंट लगेगा कहीं यहाँ पर इस तरह से, और तीसरे सेकंड पर स्पीड है फिफ्टीन तो पॉइंट लगेगा कहीं यहाँ पर। अगर इन सभी पॉइंट्स को मिला देंगे तो एक स्ट्रेट लाइन आ जाएगी। तो हम कह सकते हैं ये स्ट्रेट लाइन वास्तव में एक ऐसे मोशन की लाइन है जो कि एक्सीलरेटेड मोशन है। इसीलिए हम कहते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ से हम किसी भी ऑब्जेक्ट के एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट किया हुआ है। अगर कोई हमसे पूछता है कि बताओ कितना एक्सेलरेशन है, तो हम यहाँ पर फॉर्मूले से ये बता भी सकते हैं। देखिए किस तरह से हम देखते हैं फाइनल वेलोसिटी, तो फाइनल वेलोसिटी मान लेते हैं टेन है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे टेन। फिर हम लिखते हैं इनिशियल वेलोसिटी, ये है फाइव, तो ये टेन से पहले वाली वेलोसिटी। टेन वेलोसिटी के समय टाइम कितना था, दो सेकंड, तो इसके नीचे हमने लिखा दो।
और 5 मीटर पर सेकंड पर टाइम कितना है, दैट इज़ वन सेकेंड, तो हम यहाँ लिख देते हैं वन। तो ऊपर तो आ गया है वेलोसिटी का डिफरेंस और नीचे आ गया है टाइम का डिफरेंस और एक्सेलरेशन हो गया 5 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसलिए जो पहली लाइन लिख रखी है कि किसी भी वस्तु के त्वरण को वेग समय ग्राफ से निरूपित किया जा सकता है, तो ये बात सही है और अब हम इस ग्राफ से इसको समझ भी सकते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरा स्टेटमेंट, त्वरण भी एक समान या असमान हो सकता है। Acceleration can be uniform and non uniform. ये ग्राफ है एक स्ट्रेट लाइन। हम देखते हैं इस स्ट्रेट लाइन ग्राफ में हमें क्या पता चलता है। इस ग्राफ की वैल्यूज देखने के लिए हम हिंदी वाले ग्राफ पर आते हैं। यहाँ पर हम देख सकते हैं टाइम है वन सेकेंड, फिर टू सेकेंड, फिर थ्री सेकेंड, फिर फोर सेकेंड, और इन्हीं टाइम के साथ साथ वेलोसिटी की वैल्यू है टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी। तो हम देख सकते हैं एक सेकंड में वेलोसिटी है टेन, दूसरे सेकंड में वो हो गई है ट्वेंटी, तीसरे सेकंड में हो गई है थर्टी और चौथे सेकंड में हो गई है फोर्टी। तो यहाँ से यहाँ तक टेन से ट्वेंटी आने में वेलोसिटी में जो इंक्रीज हुआ वो टेन हुआ। ट्वेंटी से थर्टी आने में यहाँ पे देखिए ये भी एक सेकंड है, वेलोसिटी में इंक्रीज हुआ वो भी टेन हुआ। टाइम यहाँ पर एक बढ़ चुका है, वेलोसिटी यहाँ पर बढ़ चुकी है फिर से टेन। तो यहाँ पे हम देखते हैं हर सेकंड में जो वेलोसिटी बढ़ती है वो सेम है, इसी कारण ये वाला एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन कहलाता है। हिंदी में इसको बोलते हैं एक समान त्वरण। इसको हम लिख सकते हैं अगर वस्तु का वेग समान समय में समान रूप से घटता या बढ़ता है। अब यहाँ पर देखिए अगर स्पीड लगातार बढ़ रही है, जैसे कि हमारे इस एग्जाम्पल में बढ़ रही है, तो हम बोलेंगे ये बढ़ता हुआ वेग है, और अगर स्पीड घटेगी तो घटता हुआ वेग है। लेकिन दोनों केस में चूंकि वेग समान समय में समान रूप से बढ़ता या घटता है, इसलिए इस तरह का एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन या एक समान त्वरण कहलाता है। अगर हमें ये पता लगाना हो कि एक समान घटता हुआ कैसा होगा, तो कुछ इस तरह का ग्राफ हम बनाएंगे। ये मैं एक ग्राफ बना रहा हूँ। इस ग्राफ में हम मान के चलते हैं हॉरिजॉन्टल एक्सेस जो है, ज़मीन पर पड़ा हुआ एक्सेस, वो समय का है, और जो खड़ा हुआ एक्सेस है, जो वर्टिकल है, वो वेलोसिटी का है। मान लेते हैं जीरो वाले टाइम पर स्पीड है उसकी 40 और एक सेकंड बाद उसकी स्पीड हो गई है यहाँ पर 30, फिर दूसरे सेकंड पर उसकी स्पीड हो गई है 20 और फोर्थ सेकंड पर उसकी स्पीड हो गई है 10।
तो इस तरह से इस बार इसकी स्पीड 40 से 30, 20 और 10 इस तरह से हो रही है। इस तरह का मोशन जहाँ पर स्पीड कम हुई है वहाँ पर हम कहेंगे कि ये एक समान मंदन है, यानी कि यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है। तो इसलिए यहाँ पर घटता और बढ़ता यानी कि इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग एक साथ लिखे हैं, क्योंकि स्पीड बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। अब हम बात करते हैं तीसरे टाइप के ग्राफ की। यहाँ देखते हैं इंग्लिश में ग्राफ बना हुआ है टाइम और वेलोसिटी का, और सेम ऐसा ही ग्राफ यहाँ पर हिंदी में भी बना हुआ है, इनमें कोई फ़र्क नहीं है। लेकिन इस ग्राफ को एक बार थोड़ा एनालिसिस करके देखते हैं। मान लेते हैं इस वाले टाइम को हम एक सेकंड मान लिया, दूसरे टाइम को हमने टू मान लिया, तीसरे टाइम को थ्री मान लिया और चौथे टाइम को फोर मान लिया। इन वेलोसिटीज़ पर भी ध्यान देते हैं। इस पहले वाले को फाइव मान लेते हैं, दूसरे को टेन, तीसरे को फिफ्टीन और फोर्थ वाले को ट्वेंटी। हम देखते हैं कि पहले वाले पॉइंट पर जो वेलोसिटी की वैल्यू है वो पाँच से कम है, तो पहले वाले पर वेलोसिटी मैं तीन मान लेता हूँ, एक रफ आइडिया सिर्फ समझने के लिए। दूसरा पॉइंट जो है वो कहीं ऊपर जा रहा है और इस समय वेलोसिटी फाइव से ज़्यादा है, मैं इसको दूसरे वाले केस में सेवन मान लेता हूँ, फाइव से ज़्यादा। फिर हम आते हैं थर्ड वाले केस पर, यहाँ पर वेलोसिटी और भी ज़्यादा है और ये करीब करीब फिफ्टीन है, तो थर्ड वाले पर मैं इसको फिफ्टीन मान लेता हूँ। फोर्थ वाले केस पर बात करते हैं, फोर्थ वाला पॉइंट बहुत ऊपर है और ये करीब करीब ट्वेंटी पर ही लग रहा है, तो फोर्थ वाले पर हम इसको ट्वेंटी मान लेते हैं। अब हम देखते हैं जब हम एक सेकंड से दो सेकंड पर आते हैं तो टाइम का डिफरेंस हुआ एक सेकंड और स्पीड का डिफरेंस हुआ थ्री से लेकर सेवन में आना फोर मीटर का। जब हम टू से लेकर थ्री पर आते हैं, यहाँ पर भी डिफरेंस एक सेकंड का है, लेकिन सेवन से फिफ्टीन पर आते हैं तो वो डिफरेंस है एट मीटर का। फिफ्टीन माइनस सेवन करके हम डिफरेंस पता लगा सकते हैं। इसी तरह से थ्री से फोर पर आते हैं, टाइम फिर से एक सेकंड है, लेकिन स्पीड इस बार हो गई है फिफ्टीन से बढ़कर ट्वेंटी यानी कि फाइव मीटर का। हम यहाँ देखते हैं कि स्पीड जो बढ़ रही है वो एक समान नहीं है, एक बार फोर बढ़ी, एक बार एट और एक बार फाइव। तो यहाँ पर जो वस्तु का वेग है, स्पीड ऑफ ऑब्जेक्ट, वो एक समान तरह से यानी यूनिफॉर्म तरह से नहीं बढ़ती है। इसी वजह से ये एक्सेलरेशन तो है लेकिन ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन नहीं है। So it is known as non uniform acceleration, असमान त्वरण। यहाँ पर लिखा है when the velocity of the object changes unevenly. Unevenly का मतलब है अनइक्वल तरीके से, जैसे कि फोर, फोर के बाद एट, एट के बाद फाइव विद टाइम।
Such motion is known as non uniform acceleration. Hindi में लिखा है, अगर वस्तु का वेग असमान तरीके से घटता या बढ़ता, मैंने आपको बताया था ये दोनों शब्द इसलिए इस्तेमाल किए जाते हैं क्योंकि वो बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है, तो ऐसा एक्सेलरेशन असमान त्वरण कहलाता है। एग्जाम्पल दिया हुआ है, motion of a car in traffic. हमें मालूम है अगर भारी ट्रैफिक में कार चलाते हैं तो कभी भी सेम स्पीड से वो नहीं चल पाती है। अब हम बात करते हैं चेक योर सेल्फ, स्वयं को जांचिए। तो ये आपको स्वयं करने हैं। थोड़ा सा हिंट हम इनके बारे में डिस्कशन कर लेते हैं। सबसे पहले है व्हाट इज एक्सेलरेशन, यानी कि त्वरण क्या होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा change in velocity per unit time is acceleration, यानी कि इकाई समय में वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इसका सूत्र बताइए, इसका सूत्र हम जानते हैं a equal to v minus u upon t, this is the formula. और इसकी यूनिट बताइए, और यूनिट हम जानते हैं मीटर पर सेकंड स्क्वायर। इसको लिखने का एक तरीका मीटर सेकंड की पावर माइनस टू, ये भी एक तरीका है। दूसरा question, an aeroplane attain a velocity of 200 in 30 second on its track, calculate its acceleration. यहाँ पर दिया हुआ है कि एक्सेलरेशन होता है v minus u upon t। यहाँ पे हमें दिया हुआ है शुरुआत में तो एरोप्लेन रुका हुआ होगा तो जीरो होगा, और स्पीड बाद में बढ़कर होगा ये 200 मीटर पर सेकेंड। तो वैल्यूज़ रखेंगे 200 माइनस ज़ीरो और टाइम 30 सेकेंड के हिसाब से सॉल्व करेंगे तो ये 200 अपॉन 30, ये इसका आंसर आ जाएगा। सॉल्व आप अपने आप कीजिए। थर्ड है explain uniform and non uniform acceleration by velocity time graph. ये हम जानते हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन होगा तो वेलोसिटी फिक्स तरीके से बढ़ेगी और उसका ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन आता है, और अगर ये नॉन यूनिफॉर्म होगा तो वेलोसिटी के बढ़ने का तरीका तेजी से होगा, तो ये ग्राफ एकदम से बढ़ता हुआ नजर आएगा, इस तरह से ग्राफ होगा। तो पहला ग्राफ जो है वो यूनिफॉर्म मोशन के लिए हुआ और दूसरा ग्राफ नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन के लिए हुआ। फोर्थ क्वेश्चन है a car accelerate uniformly from 5 to 10 in 5 second और एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना है। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, आप इसको कर सकते हो। तीनों वैल्यूज़ आपके सामने है, फाइनल वैल्यू है 10, इनिशियल 5 और टाइम उसका 5। सॉल्व करेंगे तो इसका आंसर आ जाएगा 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। उम्मीद है आपको एक्सेलरेशन और उससे संबंधित ग्राफ कुछ कुछ समझ में आए होंगे। अगर ये नहीं समझ में आए हैं, इस वीडियो के बाद में एक वीडियो का लिंक आपके सामने स्क्रीन पर होगा, उसको भी चलाकर आप एक्सेलरेशन को अच्छे से समझ सकते हैं। Thank you.